आप सभी को प्रभु यीशु मसीह की मधुर नाम से मेरा प्यार भरा जय मसीह की। आज के इस शाम के समय या रात के समय प्रभु की उपस्थिति में हम लोग प्रभु की वचन से मनन करने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि हमारा परमेश्वर हमें सुनहरी मौका दिया ताकि हम परमेश्वर की उपस्थिति में इस बहुमूल्य समय को बिता पाएं। और आप सभी लोग जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप सभी लोगों को मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। और हमारे इस orama series ये जो मीडिया के द्वारा आप लोगों तक प्रभु का इस पाक कलाम को पहुंचाने के लिए प्रभु ने मुझे दिया हुआ इस सुनहरी अवसर के लिए मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूं। इसके पीछे जो प्लेटफॉर्म में या बिहाइंड the screen जो लोग जो काम में कार्यरत है, प्रभु आप लोगों को बहुत सारे आशीषों से, बरकतों से भर दे। विशेषकर ब्रदर जोफस एंड टीम और पास्टर जैकब जॉन और सभी लोगों को बहुत धन्यवाद देते हैं। और इसी प्रकार की जो सोशल मीडिया के इस माध्यम के द्वारा प्रभु यीशु मसीह के नाम की महिमा हम लोग मिलकर करेंगे। हम जानते हैं हमारी आत्मिक जीवन के लिए, जैसे हमारे शारीरिक जीवन के लिए जीने के लिए कई चीजों की जरूरत है। इस संसार में जो व्यक्ति जन्म लिया उस व्यक्ति को जीने के लिए उनको सबसे पहली बात है ऑक्सीजन की जरूरत है, श्वास लेना है, और उनको आगे ग्रोथ के लिए, आगे बढ़ने के लिए उनको दूध पीना है या खाना खाना है, और उनको आगे बढ़ने के लिए और भी कई चीजों को जरूरत पड़ते हैं एक मनुष्य की जिंदगी में। जिस प्रकार एक शारीरिक जीवन में हम सभी को ऑक्सीजन की जरूरत है और खाना का जरूरत है या रहने का स्थान की जरूरत है, ठीक उसी प्रकार हमारा इस शरीर जो हम देख रहा है, इस शरीर के जैसे एक आत्मिक मनुष्य है। इस आत्मिक मनुष्य को भी जीने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, उसी प्रकार परमेश्वर बहुत ही बहुमूल्य वस्तुओं को दिया है जो हमें हमारी आत्मिक जीवन की उन्नति के लिए हमें पकड़ते रहना है। हमारे आत्मिक जीवन में जड़ पकड़ते जाने के लिए हमें उस सिद्धांतों पर हमें रहना है और उसको हमें अमल करना जरूरी है। सो इस शाम के समय मैं आप लोगों को खास करके एक विषय पर बातचीत करना चाहता हूं। मेरा विषय यही है कि Be Rooted in Christ, प्रभु में, मसीह यीशु में जड़ पकड़ते जाना। उसके लिए मैंने जो वचन निकाला वो कुलुस्सियों की पत्री दूसरा अध्याय उसका छह और सातवां आयत। कुलुस्सियों की पत्री, book of Colossians chapter two verses six and seven. सुनिए, इसलिए जैसे तुमने मसीह यीशु को एक व्यक्ति का मसीह जीवन में यदि हमें ये जड़ के बारे देखें कि ये जड़ एक रिलेशनशिप, एक संबंध को दिखाता है। हालांकि बाहर से हम जड़ नहीं देखते हैं, परंतु वो जड़ नीचे की ओर एक बहुत बड़ी रिश्ता को पकड़ कर रखा हुआ है, मट्टी में पकड़ कर रखा हुआ है, मिट्टी के साथ अच्छा एक रिश्ता उसका है। ये मिट्टी के साथ अच्छा रिश्ता या जड़ पकड़ कर रखा है, इसलिए बड़ा पेड़ अपना ब्रांच या शाखा के साथ वहां पर खड़े हैं। बहुत बड़ा आंधी तूफान मारते हैं, बहुत बड़ा हवा मारते हैं, कभी इतना तेज से आंधी मारते हैं, परंतु ये जो पेड़ जिसका जड़ कमजोर था, जिसका जड़ डीपली रूटेड नहीं है या गहराई से वो जड़ नीचे की ओर नहीं पकड़ा है, वो पेड़ क्या होगा? आसानी से गिर जाएगा एक आंधी तूफान मारने से। परंतु बहुत सारे पेड़ हम देखते हैं इतना बड़ा तूफान मारते हैं, परंतु ये पेड़ गिरते नहीं है, थोड़ा सा ऐसे हो जाता है, थोड़ा सा ऐसे हो जाता है, मगर ये नहीं गिरेंगे। कारण उसका जो जड़ है वो बहुत ही मजबूती से नीचे की पकड़ा हुआ है, नीचे की ओर पकड़ा हुआ है। मेरे प्रिय अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूं, हमारे इस मसीह जीवन में भी कई प्रकार की संघर्ष, कई प्रकार की आत्मिक जीवन में हमें संघर्ष करना पड़ता है। आंधी तूफान हमारी जिंदगी में आएंगी, बड़ी हवा हमारी ओर मारेंगे, परंतु हम मसीह में बने रहना हो तो सबसे पहली बात यही है कि मसीह के साथ ध्यान देना है कि हम जब यीशु मसीह को ग्रहण किए हैं तो यीशु मसीह के साथ हमारे Praise the Lord.
मसीह के साथ हमारा संगति शुरू हो जा रहे हैं। ഇത് പിന്നെ നിന്നെന്ന് തോന്നുന്നു.
അല്ല, ലൈവാണ്.
Praise the Lord, hallelujah. मैंने फिनिश में കാണിക്കുന്നത്. सो मैं आपको इस बात को बताना चाहता हूं कि जब हमारे जीवन में परमेश्वर कार्य करते हैं, बाहर का लोगों को पता नहीं चलते हैं, ये परमेश्वर हमारे जीवन में जो कार्य करते हैं बहुत बड़ा परिवर्तन हो जाता है। वो परिवर्तन हमें कहां ले जाते हैं? परमेश्वर के साथ एक फेलोशिप, परमेश्वर के साथ एक संगति हमें बिताने के लिए हमें परमेश्वर लेकर जाना चाहते हैं। ये जो फेलोशिप हमें फ्रेंडशिप में लेकर जाते हैं। देखिए, इसमें मैं आपको तीन बात बताया पहले। प्रभु यीशु मसीह में हम जड़ पकड़ते जाने के लिए सबसे पहले यही है कि हमें प्रभु के साथ प्यार का रिश्ता हमें मजबूत करना है, रिलेशनशिप। दूसरा है relationship leads to to friendship. जो रिश्ता है हमें एक दोस्तीपन के साथ, एक दोस्त के दोस्तीपन के साथ हमें जोड़ देते हैं। यह फ्रेंडशिप लीड्स टू फेलोशिप। हम जानते हैं हमारे पास बहुत सारे दोस्त लोग हैं। अभी आप थोड़ा सा याद कीजिएगा, अभी तक आपके जीवन में या मेरे जीवन में कितने सारे फ्रेंड्स लोग थे। स्कूल पढ़ने के समय, हाई स्कूल या कॉलेज लेवल में हम लोग पढ़ने के समय, उन क्षेत्र में बहुत सारे फ्रेंड्स लोग हमारे साथ थे। तो उनमें से कितने लोग अभी तक हमारे साथ जुड़ा हुआ है, सोचिए। अभी तक कितने लोग अभी तक हमारे साथ जुड़ा हुआ है? बहुत ही कम लोग होंगे जिसके साथ अभी भी हम रिश्ता बरकरार रखते हैं। कारण क्या है मालूम है? उस फ्रेंडशिप में भी और एक कदम आगे बढ़कर एक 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 पोजीशन है, उसको बोलते हैं कि क्लोज फ्रेंड्स। हम लोग बोलते हैं ना he is my close friend, मतलब बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, पर उस फ्रेंड्स के बीच में भी और भी क्लोजली और भी नजदीकता से हम बातचीत करने के लिए, हमारी बातों को शेयर करने के लिए, हमारी माने दुखों को बांटने के लिए उस दोस्तों के साथ हम लोग समय बिताते हैं, माने क्लोज फ्रेंड्स। प्रभु यीशु भी हमसे यही चाहते हैं, हमारे जीवन में हम एक साधारण एक फ्रेंडशिप नहीं है। जैसे दस साल पंद्रह साल पहले मेरे साथ बहुत सारे दोस्त लोग थे, हाय हुई कहकर हम लोग चलते थे, एक साथ खाया था पिया था, मगर कुछ दिनों के बाद जैसे मैं वहां से मोड़ कर आया, दूसरे स्थान पर ट्रांसफर हो, होकर आया, तो ट्रांसफर होने के बाद में वो पुराने दोस्त लोगों को अधिकतर लोगों को भूल जाते हैं। परंतु उन दोस्तों के बीच में भी चुने हुए कुछ लोग हैं जिनको हम याद करते हैं, तो उनको जब याद आता है हम उसको कॉल कर लेते हैं, भाई कैसे है, आपका वो काम हम याद करते हैं, आप बहुत मदद किया था मेरा उस घड़ी में ना। क्योंकि हमारा क्लोज फ्रेंड्स, जो बहुत ही करीब जो दोस्त है, घनिष्ठ जो संबंध है, उसको हम कभी छोड़ना नहीं चाहते हैं। मुझे मालूम है, मैं जब अरुणाचल प्रदेश में था करीब बाईस साल पहले, वहां पर हमारा एक दोस्त था, उनका उनका नाम है मूर्ति सर, हम उसको मूर्ति सर कहते हैं। बहुत अच्छा एक घनिष्ठ दोस्त था, हमारे साथ उठना बैठना सब करते हैं। अभी बाईस साल बीत गया, फिर भी अभी भी वो हमें कभी कभी कॉलिंग करते हैं, पूछते हाल चाल पूछते हैं, पूछते हैं शिव भाई कैसे है, क्या हाल है, परिवार कैसे है, और हम लोग अपना बातों को शेयर करना शुरू होते हैं। क्लोज फ्रेंडशिप हमारे जीवन में बहुत कम होता है। मैं आपको बताना चाहता हूं, हम जब परमेश्वर के के लिए अपना जीवन को समर्पण किया है, परमेश्वर हमारे अंदर में जो कार्य किया है, हम परमेश्वर के साथ एक नई रिश्ता में जुड़ गया। वो नई रिश्ता हमें एक नई फ्रेंडशिप, नई एक दोस्त के सामने, क्लोज फ्रेंडशिप में प्रभु के साथ हम एक दोस्त के समान हम उसके साथ जुड़े जाते हैं। उसके बाद तीसरा पल में हमें पहुंचा देते हैं, वो है फेलोशिप। फेलोशिप मतलब संगति करना। संगति करना मतलब हम किसके साथ अधिकतर संगति करते हैं, किसके साथ ज्यादातर हम लोग समय बिताते हैं, जिसके साथ हमारा मिल दिल मिला हुआ है, जिसके साथ हमारा दिल मिला हुआ है उनके साथ हमारा दोस्ती होता है। जो हमारी बातों को सुनने के लिए तत्पर रहते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं, उनके साथ हम ज्यादा समय देते हैं। जो हमको जानते हैं उनके साथ हम लोग फेलोशिप या संगति बिताना चाहते हैं। मेरे प्रियो, प्रभु यीशु मसीह जो आपके लिए और मेरे लिए अपना जीवन, अपना प्राण दिया, वो प्रभु यीशु मसीह भी ये कहते हैं कि मैं आपके साथ ऐसे संगति बिताना चाहता है, ऐसे संगति में बिताना चाहता हूं जैसे डीप रूटेड एक संगति, एक गहरा संबंध के साथ एक अच्छा फेलोशिप प्रभु यीशु मसीह के साथ हमें बिताना जरूरत है। मेरे प्रियो, बाइबल में हम लोग देखते हैं एक व्यक्ति है प्रभु का एक दास इब्राहिम या अब्राहम, उनके बारे में परमेश्वर ने क्या कहा? कहा कि he is friend of mine, वो मेरा दोस्त है, मेरा मित्र है। क्यों अब्राहम के बारे में परमेश्वर ने कहा कि अब्राहम मेरा मित्र है? देखिए, परमेश्वर के साथ एक मित्रता की भावना के साथ, एक मित्रता का एक रिलेशनशिप के साथ हमें जुड़े रहना है। हमारा परमेश्वर कोई भयानक कोई रूप नहीं है जिसे हमें डरना है, नहीं। हमारा परमेश्वर हमें प्रेम करने वाला है, प्रेमी है। हमारा परमेश्वर हमारे साथ संगति रखने के लिए चाहता है। इसलिए उत्पत्ति की पुस्तक में आदम और हव्वा उन लोगों के साथ हर रोज परमेश्वर एदन वाटिका में उतरकर उन लोगों के साथ संगति रखना चाहता था। वही परमेश्वर जो आदम और हव्वा के साथ संगति रखना चाहा, वही परमेश्वर आज हमारे साथ भी संगति रखना चाह रहे हैं। परमेश्वर मनुष्यों को बनाने का मुख्य कारण क्या है? मुख्य कारण नहीं है कि मनुष्य परमेश्वर के साथ संगति रखे या रिश्ता रखे। परमेश्वर चाहता है मनुष्यों के साथ परमेश्वर रिश्ता या संबंध रखे, क्योंकि हम जब बाइबल पढ़ेंगे आपको समझ में आएंगे, जितना सृष्टि है उस सारे सृष्टियों में से परमेश्वर जब सृष्टि किया, परमेश्वर मनुष्यों को ही अपने स्वरूप और सादृश्य में सृष्टि किया, दूसरा किसी को भी अपना स्वरूप में सृष्टि नहीं किया। इसका मतलब क्या है? आप और मैं परमेश्वर का स्वरूप है या परमेश्वर का रूप है, परमेश्वर का सादृश्य है, परमेश्वर का आत्मा हमारे अंदर में परमेश्वर ने दिया, इसलिए हम हम लोग जिंदा प्राणी बनकर इस दुनिया में जी रहे हैं। तो परमेश्वर के साथ संगति रखना सबसे महत्वपूर्ण बात है। सो इसलिए रोमियो की पत्री आठवां अध्याय पैंतीसवां आयत में प्रेरित पौलुस वहां पर एक सवाल करते हैं कि कौन मुझे परमेश्वर की प्रेम से अलग करेंगे, या कौन मुझे परमेश्वर के साथ जो मेरा संगति है उससे कौन मुझे अलग कर सकते हैं। रोमियो की पत्री आठ का पैंतीस में लिखा हुआ है। वहां पर बहुत बड़ा एक चुनौती है, बहुत बड़ा एक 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 चैलेंज है। प्रेरित पौलुस खुद पूछ रहे, कौन मुझे मसीह के साथ जो प्रेम है, मसीह के साथ जो संगति है, उसे कौन मुझे अलग कर सकता है। आज मैं आपको मेरे प्रिय अजीजों, मसीह में प्रिय भाई और बहनों, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, यही सवाल आज हमको भी पूछना है, कौन मुझे मसीह की प्रेम से अलग कर सकते हैं। मेरे प्रियो, पिछले दिनों में हमारे जीवन में जिस प्रकार परमेश्वर के साथ संगति रखना चाहिए था, कहीं हमारे जीवन में छूट गया, कहीं हमारे जीवन में फेलियर हो गया, हमारे जीवन में कहीं पराजित हो गया है। हमें उस बात को याद रखना है, कहां पर परमेश्वर के साथ हमारा संबंध कट गया, परमेश्वर के साथ हमारा संबंध कट गया। जैसे संबंध कट जाते हैं तो वहां पर फिर फेलोशिप या संगति का आनंद हम नहीं उठा पाते हैं। मैं आगे बढ़ना चाहता हूं, जल्दी से जल्दी कुछ महत्वपूर्ण बातों को मैं बताना चाहता हूं कि आ, आठ बातों को मैं बताना चाहता हूं जिससे हम परमेश्वर की प्रेम में डीप रूटेड होकर या गहरी जड़ पकड़ते हुए हम लोग आगे जाने के लिए हमें मदद करेंगे। सो कोलोसियों की पत्री दो का छह और सात हमने पढ़ा था, उसी वचन में उस बात को बयान किया हुआ है। कोलोसियों की पत्री दो का छह और सात का छठवां आयत का पहला पार्ट में लिखा हुआ है। वहां पर पहला बात ही है कि आ, देखिएगा, इसलिए जैसे तुमने मसीह यीशु को प्रभु मानकर ग्रहण कर लिया। देखिए, सबसे पहली बात यही है कि कि receive Christ as your Lord. यदि आप मसीह में डीप रूटेड होना है, मसीह में आपको मतलब मजबूती के साथ अपना जीवन बिताना है, विश्वास में आपको मजबूती के साथ आगे बढ़ना है, सबसे पहली बात यहां पर लिखा है दो का छह में क्या लिखा है कि receive Christ as your Lord. प्रभु यीशु मसीह को अपना प्रभु मानकर ग्रहण करें। ये बात, ये विषय बहुत गहरी बात है। बहुत सारे नामधारी मसीह लोग हैं, माने बहुत सारे लोग हैं कलीसिया में भी जाते हैं, परंतु यीशु मसीह को अपना दिल का प्रभु नहीं बनाया, दिल का प्रभु नहीं बनाया। हाल में मैंने सुना एक बहन के बारे, जो बहन को काउंसलिंग सेंटर में लेकर गया, वो बहन तो सच में मसीह है, बहुत सालों से कलीसिया में जा रहे हैं, बहुत सालों से कलीसिया में जाने वाले वो जो बहन से आ, जो पूछा, बहन आपके जीवन में क्या इतना बड़ा निराशा है, आपके जीवन में क्या इतना बड़ा हताश है? कई बार ये बहन अपना जीवन को एंड करने के लिए, खत्म करने के लिए चाहा, निराश हो गया, डिप्रेशन में हो गया, इसलिए उनको एक काउंसलिंग काउंसलर के पास लेकर गए काउंसलिंग करने के लिए। उन्होंने काउंसलिंग किया, प्रभु के वचन से उन, उन्होंने समझाया, सिखाया। उसके बाद दो दिन के बाद वो बहन जब फिर काउंसलिंग कर लेने के लिए आया, तो ये जो पास्टर जी जो उनको काउंसलिंग किया, उन, उनको उन्होंने पूछा, बहन अभी आपका आत्मिक जीवन कैसे है, आपका आत्मिक जिंदगी कैसे है? तो बहन ने कहा कि अभी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि अभी मैं चर्च में जाना शुरू किया है। तो पास्टर जी तो चकित हो गया। पास्टर जी ने पूछा, आप तो बहुत सालों से चर्च में जा रहे हैं ना? नहीं, तो जा तो जा रहे, परंतु मैं जाता था, परंतु मेरे अंदर में कुछ भी नहीं घुसता था। मैं ताली बजाता था, सब कुछ देखता, परंतु जो वचन वहां पर जो बोलता था कभी मेरे दिल में प्रवेश नहीं किया, कभी भी मेरे जीवन में कोई परिवर्तन नहीं लाया, कोई बदलाव नहीं लाया। परंतु जैसे मैंने प्रभु के लिए अपना दिल दे दिया, प्रभु को मैंने अपना उद्धारकर्ता के रूप में ग्रहण किया, उसके बाद मैं अभी जो दो तीन दिन से जो चर्च में जा रहा हूं, प्रेयर में जा रहा हूं, वहां पर जो वचन मैं सुन रहा हूं, वो वचन मेरे अंदर में क्रियाशील हो रहे, कार्य कर रहे। ये बहन ने कहा, मैं सालों साल चर्च गया है, परंतु मेरे जीवन में कोई फर्क नहीं पड़ा। परंतु जैसे मैं यीशु मसीह को अपना दिल खोल कर दिया, उसके बाद मैंने जो वचन सुना, वो वचन मेरे जीवन में बहुत शक्ति और सामर्थ्य के साथ कार्य करना शुरू किया। अभी मेरा जीवन आनंद से भर गया।
ये बहन ने कहा। Praise the Lord. देखिए, मुझे सुनने वाला कोई भाई और बहन ऐसे है, शायद आप क्रूस भी टांगे हुए व्यक्ति होंगे, हो सकता है आप चर्च में जाते होंगे, परंतु यीशु मसीह में जो आनंद है, क्या उस आनंद का मजा आप ले पा रहे हैं? या आप ऐसे ही एक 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 टोई जैसे, मतलब एक आ, एक पुतला जैसे बस जा रहे, बैठ रहे, देख रहे, आ रहे, अपने जीवन में कोई कार्य नहीं हो रहे, उसी प्रकार का कुछ जिंदगी है। तो परमेश्वर आपको बुला रहे हैं, परमेश्वर आपसे बातचीत कर रहे हैं, परमेश्वर आपको प्रेम कर रहे हैं। इसलिए आज आप इस लाइव मैसेज को सुनने के लिए परमेश्वर आपको मौका दिया, ताकि आपका जीवन से परमेश्वर प्रेम करते हैं। आपको प्रभु चाहते हैं, क्योंकि आप कहीं पिछड़ गया है, कहीं मसीह से, मसीह जीवन से कहीं बहुत पीछे चले गया हो। प्रभु आपसे चाहते हैं कि आप मसीह के करीब हो जाए। हो सकता है संसार की बातों से, संसार की कई जो तनाव की वजह से शायद आप मसीह के साथ जो रिश्ता है, रिश्ता में कमजोर पड़ गया। हाँ, चिंता मत कीजिए, परमेश्वर जानते हैं उस बात को। परमेश्वर जानते हैं आप मसीहत में कमजोर हो गया है, मसीह का साथ जो रिश्ता में आप कमजोर हो गया, परमेश्वर जानते हैं। परमेश्वर जानते हैं कि आपके जीवन में कुछ कमजोरी है, मेरे जीवन में कुछ कमजोरी है, पर इस कमजोरी को देखते हुए भी परमेश्वर आपको और हमको बुला रहे हैं, बेटा मैं आपको मरम्मत करना चाहता हूं, मैं आपको पुनर्निर्माण करना चाहता हूं, मैं आपको एक नई जीवन और जिंदगी देना चाहता हूं। मेरा प्रभु यीशु मसीह वही है, बिगड़े हुए को तिरस्कार या इनकार करने वाला नहीं है। हमारा प्रभु यीशु मसीह वो है जो बिगड़े हुए को पुनर्निर्माण करने वाला, टूटे हुए को फिर निर्माण करने वाला है हमारा प्रभु यीशु मसीह। इसलिए हम मसीह में जड़ पकड़ते जाने के लिए मैंने आपको बताया, कुलुस्सियों के पत्री दूसरे अध्याय छठवां आयत का पहली आयत में लिखा है, इसलिए जैसे तुमने मसीह यीशु को प्रभु मानकर ग्रहण कर लिया। देखिए, प्रभु मानकर ग्रहण कर लिया, इस शब्द को गौर दीजिएगा, इस शब्द पर थोड़ा सा आप गौर दीजिएगा। प्रभु यीशु मसीह को मानना और प्रभु यीशु मसीह को अपना प्रभु के रूप में मानना, ये दोनों में बहुत अंतर है। प्रभु यीशु मसीह को मानना मतलब हाँ ठीक है, उधर भी चलेगा इधर भी चलेगा, दोनों तरफ चलेगा, प्रभु यीशु मसीह भी चलेगा, वो सांसारिक मजा भी चलेगा, दोनों में हम लोग पांव रखकर चल रहा था। वो नहीं यहां पर मसीह को प्रभु मानना, इसका मतलब है कि मसीह को हमारा जीवन का ड्राइवर बनाना, हमारा दिल का राजा बनाना, अभी से हमारा जीवन को चलाने वाला। प्रभु मतलब कौन है? लॉर्ड। लॉर्ड मतलब चलाने वाला, प्रभुता करने वाला। हमारा जीवन में परमेश्वर प्रभुता करना चाहता है।
हम प्रभु यीशु मसीह को जानते हैं, परंतु सवाल ही है, प्रभु यीशु मसीह पूछा पूछ रहा है, क्या मैं आपके जीवन में प्रभुता कर रहा हूं? क्या मैं आपके जीवन में प्रभुता कर पा रहा हूं? क्या मैं आपका जीवन में राज्य कर रहा हूं? आपका निर्णय या मेरा निर्णय, कौन सा निर्णय पर तुम जी रहा है? परमेश्वर का निर्णय, परमेश्वर के लिए हम अपना जीवन को समर्पण किया तो उसके अनुसार क्या क्या बदलाव होना चाहिए उसको भी मैं जल्दी बताना चाहता हूं। वही कुलुस्सियों की पत्री दूसरा अध्याय छठवां आयत में आ, फिर दूसरी बात यहां पर लिखा हुआ है कि आ, देखिए सातवां आयत सात लिखा है कि तथा दृढ़ता से जड़ पकड़ते और उसमें बढ़ते हुए जैसे तुम सिखाए गए थे वैसे ही, देखिए जैसे तुम सिखाए गए थे वैसे ही अपने विश्वास में स्थिर हो। दूसरा पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूं, मसीह में गहराई से जड़ पकड़ते जाने के लिए पहली पॉइंट मैं आपको बताया कि प्रभु यीशु मसीह को अपना प्रभुता करने के लिए अपने जीवन में आप स्थान दें। दूसरा पॉइंट यही है, कुलुस्सियों के पत्र दो का सात में लिखा है कि लर्न एंड बी इंस्ट्रक्टेड, सीखो और सिखाए जाने के लिए अपने आप को तैयार करें, अपने आप को उसके लिए सहायता करें, अपने आप को छोड़ दे। यही वहां वचन वहां पर लिखा है, क्या है? दृढ़ता से जड़ पकड़ते और उसमें बढ़ते हुए जैसे तुम सिखाए गए थे वैसे ही अपने विश्वास में स्थिर हो, जैसे तुम सिखाया गया। देखिए मसीह में गहरी जड़ पकड़ते हुए आगे जाने के लिए हमें जो सिखाया गया उस वचन पर हमें गौर देना शुरू, उस पर हमें गंभीरता देना अनिवार्य है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि हम सीखने वाला हो। We should have a heart to learn, we should have a heart to rectify ourselves, we to we should have a heart to learn something new every day from our people or from the word of God. That's what God is expecting. प्रभु हमसे वही चाहते हैं। कभी कभी हम लोग ये सोचते हैं मैं सिद्ध हो गया, मुझे क्या जरूरत है दूसरों से सीखना। कभी कभी हम लोग ये सोचते हैं अरे मुझे तो, मेरे पास तो डिग्री है, मैं तो तीन साल की पढ़ाई किया, मैं तो थियोलॉजिकल स्टडी वो किया, ये किया, बहुत कुछ किया, मुझे अभी क्या सीखना है। नहीं मेरे प्रियो, जिंदगी के अंतिम क्षण तक सीखना है। We are the student of the Bible. हम हर रोज हर रोज मरने तक हमें सीखना है, सीखने का दिल रखना है। जो सीखने का दिल है वही अपने जीवन में सुधार ले आ सकते हैं, रेक्टिफाई कर सकते हैं। इसलिए वचन में यहां पर लिखा हुआ है कि हमें क्या करना है, जो सुने हैं उस वचन को ध्यान से और उसी को और भी हम वचन को सुनने के लिए हम अपने जीवन को तैयार करने वाला हो। अभी तीसरा बात मैं आपको बताना चाहता हूं, वह है कोलोसियों के पत्री दो का सात में लिखा है। देखिए क्या लिखा है, दो का सात, वही आ, तथा दृढ़ता से पकड़ते उन बढ़ते हुए जैसे तुम सिखाए गए वैसे ही अपने विश्वास में स्थिर होना। देखिए बात यही है, तीसरी बात यही है, विश्वास में स्थिर होना। मसीह जीवन जड़ पकड़ते जाने के लिए हमारे जीवन में सबसे सबसे महत्वपूर्ण बात है विश्वास का जड़ या विश्वास की मजबूती। क्या है विश्वास? विश्वास कोई देखने वाला चीज नहीं है, परंतु हम अपने जीवन से उसको दिखा सकते हैं। ये विश्वास प्रभु में हम जो पाए हैं उस विश्वास से कमजोर होने ना देना। याद रखना, जब से हम मसीह में हैं तब से यह संसारिक शक्ति या शैतान की शक्ति हमारे पीछे पड़े हुए हैं, हमारी विश्वास में से हमें कमजोर करके पीछे ले जाने के लिए। कौन सी रूप से हमारे पीछे आएंगे हम नहीं बोल सकते हैं। हो सकते हैं आप अपना मित्र के द्वारा, हो सकते हैं और कोई पड़ोसी के द्वारा, हो सकते हैं आपका कोई आ, घर के कोई खास व्यक्ति के द्वारा, कोई ऐसे घटना आपके जीवन में होने के द्वारा आपको विश्वास से कमजोर होने वाला कोई भी व्यक्ति या शक्ति हो सकते हैं। इसलिए आपको याद रखना है इस बात को, विश्वास एक व्यक्ति के जीवन में इतना महत्वपूर्ण है, उसके बिना वो परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते हैं मेरे प्रियो। इसलिए चौथा बात की ओर मैं आपको लेकर जाना चाहता हूं। क्या है चौदह बात में लिखा है कोलोसियों की पत्री दूसरा अध्याय का सातवां आयत में चौदह पॉइंट लिखा हुआ है। क्या है कि अत्यंत धन्यवाद करते रहो। देखिए, अत्यंत धन्यवाद माने have a grateful heart. मसीह में जड़ पकड़ते जाने के लिए हम एक बात याद रखना है, we should have a grateful heart. धन्यवाद का दिल होना जरूरी है। धन्यवाद, इसलिए लिखा है अत्यंत धन्यवाद करते रहो। अत्यंत मतलब अत्यंत मतलब a a having a great grateful heart, एक अच्छा धन्यवाद का दिल वाला हो ना। परमेश्वर हमसे चाहते हैं हम अपने बीते हुए दिनों में किस प्रकार था, कहां पर था, कौन सी परिस्थिति में था, उसको भूल न जाना है।
हम याद रखना है परमेश्वर हमें कहां से कहां तक लेकर आए, इसलिए हम उस बातों के लिए प्रभु के लिए धन्यवादित होना है। परमेश्वर के लिए धन्यवाद का दिल होना चाहिए। हम जब प्रतिदिन उठते हैं, हर रोज हम उठते हैं, सुबह उठते ही हमें एक शब्द कहना है, thank you Jesus for my life. मेरी जिंदगी के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूं, मेरे जीवन के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूं, क्योंकि इस दुनिया में हमें हर पल हर वक्त जो हमें मिलते हैं ये परमेश्वर की अनुग्रह और प्रभु की बड़ी दया है। इसलिए हमें कहना है प्रभु ये आपका दया है, इसलिए मैं आपके लिए धन्यवाद देता हूं। कभी कभी हम मनुष्य का एक कमजोरी यही है, हम लोगों को जब उनकी अच्छी समय में, माने उनसे जब कुछ हम लोग कुछ पाए हैं उस समय हम उनके लिए बहुत धन्यवाद माने बड़ाई करते हैं। पर जब लोगों से हम कुछ पाते नहीं है या जब हमको पता चलता है वो व्यक्ति से अभी कुछ मिलने वाला नहीं है, तो हम हमारे अंदर में धन्यवाद का शब्द हमारे अंदर में नहीं निकलते हैं। कभी कभी हम मतलबी बन जाते हैं। मेरे प्रियो, हमारे जीवन में ये क्वालिटी को, इस गुण को हमें बढ़ाना है। क्या है? धन्यवादित होना। कोई भी हमारे जीवन में छोटा सा एक उपकार किया है, उस उपकार के लिए हम धन्यवादित होना है। कोई भी व्यक्ति हमारे जीवन में एक भलाई किया है, उसको हमें याद करके उसके लिए धन्यवाद होना। ये नहीं कि एक बार किया धन्यवाद बोल दिया छोड़ दिया, नहीं, उसको याद करना है। अभी हाल में मैंने एक व्यक्ति से बातचीत किया, करीब तेईस साल पहले हम एक साथ सेवा किया था। प्रभु का दास बेबीमोहन साहब, हम हरियाणा में एक साथ सेवा किया था। अभी हाल में उनसे जब बात हुआ है, सर ने कहा, शिव पास्टर मैं बहुत धन्यवाद देता हूं, क्योंकि आपने उस समय हम जब एक साथ रहता था उस समय आपने हमारे लिए ऐसे ऐसे काम किया। सचमुच एक्चुअली मैं तो भूल गया है, पर तो प्रभु का दास सर बेबी मोहन अभी भी याद किया है। मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरा दिल तो बहुत मैंने खुशी से भर गया जब उन्होंने उस पुरानी बातों को बताया। तेईस साल पहले की बात है जब हम लोग एक साथ रहा है, छोटी मोटी बात है जो हमने उनके लिए किया है, हम तो भूल गया, पर उनके मन में आज भी भरा हुआ है उस बात। जब मुझसे बात हो गया, उन्होंने कहा मैं आपका उस पुराना चित्र को देख रहा हूं, आपका उस पुराना उस बातों को मैं देख रहा हूं जो आपने किया, जो हम लोग मिलकर जो किया प्रभु के लिए। देखिए मेरे प्रियो, हमारे जीवन में इस बात को, इस गुण को हमें बढ़ाना है। हैविंग ए ग्रेटफुल हार्ट, परमेश्वर के लिए धन्यवाद की माने हृदय वाला होना चाहिए। पांचवा बात यही है कि मसीह में हम दृढ़ जड़ पकड़ते हुए आगे जाने के लिए पांचवा बात यही है कि do not follow the ways of the world. इस दुनिया का मार्ग के पीछे हमें नहीं जाना है। भजन संहिता भजन संहिता एक और उसका एक, वहां पर हम सब लोग जानते हैं भजन संहिता Psalms number one verse one, क्या ही धन्य है वो मनुष्य जो दुष्टों की सम्मति पर नहीं चलता, न पापियों के मार्ग में खड़ा होता और न ठट्ठा करने वालों की बैठक में बैठता। देखिए वचन में लिखा है कि do not follow the ways of the world. एक व्यक्ति जो प्रभु यीशु के लिए अपना जीवन दिया है, यीशु में एक एक जड़ पकड़ते हुए गहरी जीवन में आगे जाना चाहते हैं, उनके लिए कुछ त्यागना पड़ेगा, कुछ छोड़ना पड़ेगा। वचन में लिखा है कि do not follow the ways of the world, कि उस व्यक्ति के बारे कहते हैं कि वो धन्य है जो व्यक्ति दुष्टों की सम्मति पर नहीं चलता, ना पापियों के मार्ग में खड़ा होता, ना ठट्ठा करने वालों की बैठक में बैठता। मतलब क्या है? परमेश्वर के द्वारा बुलाए हुए आप और मैं, परमेश्वर हमसे चाहते हैं we should be having a separated holy life. एक अलग आत्मिक, एक पवित्र जीवन को बिताने के लिए परमेश्वर ने अलग किया है। देखिए, हम इस बात को जब और भी गहराई से पढ़ेंगे आपको समझ में आएंगे कि हम बुलाए हुए लोग हैं, एक पवित्र जन है। परमेश्वर की एक विशेष उद्देश्य के लिए परमेश्वर ने आपको बुलाया और मुझको बुलाया। तो क्या है, जब तक हम अलग होने के लिए तैयार नहीं होंगे तो परमेश्वर की सामर्थ या शक्ति, पवित्र आत्मा की सामर्थ हमारे जीवन में नहीं उतर आएंगे। जितने लोगों को परमेश्वर ने इस्तेमाल किया, पवित्र वचन में हम जब पढ़ेंगे, जितने लोगों को परमेश्वर ने इस्तेमाल किया, उन लोग अपने जीवन में संसार से हटकर परमेश्वर के साथ एक अटूट संबंध में, एक पवित्र जीवन में बिताने के लिए उन लोगों ने जो निर्णय लिया, उस निर्णय के आधार पर परमेश्वर उन लोगों को अभिषेक के साथ एक नई सेवकाई के लिए इस्तेमाल किया। प्रभु के वचन में हम लोग जब देखते हैं, जितने भविष्यवक्ताओं को इस्तेमाल किया, जितने प्रभु के लोगों को परमेश्वर ने अपने हमें कार्य के लिए इस्तेमाल किया, इन सभी लोगों से परमेश्वर ने एक बात चाहा कि उन लोग परमेश्वर के लिए अलग किए हुए लोग हो, परमेश्वर के उस उद्देश्य के अनुसार अपना जीवन बिताने वाले लोग हो। मैंने जैसे थोड़ी देर पहले कहा, दोनों तरफ दोनों नाव पर पांव रखते हुए हम नहीं जा सकते हैं। परमेश्वर चाहते हैं हम परमेश्वर के लिए बिल्कुल अलग किए हुए लोग हो। इसलिए मैं आपको ये पांचवा बात बताया कि do not follow the ways of the world. एक व्यक्ति जो मसीह में डीप रूटेड होने के लिए उनको संसार का जो मार्ग से हटकर जीना पड़ेगा।
ये बहुत ही एक गहरी विषय है बताने के लिए, परंतु मैं छठवां पॉइंट की ओर मैं आपको ले जाना चाहता हूं, वो यही है। भजन संहिता एक का दो में लिखा है, क्या है? परंतु वो तो यहोवा की व्यवस्था से आनंदित होता है। यहोवा की व्यवस्था से आनंदित होता है, डिलाइट इन गॉड्स लॉ। परमेश्वर की उस प्रेम में उतर जाने के लिए, परमेश्वर का उस रिश्ता में मजबूत होने के लिए, परमेश्वर के साथ हमारा जो गहरी संबंध को बरकरार रखने के लिए परमेश्वर हमसे चाहता है कि हम परमेश्वर के लिए अलग होकर, पवित्र होकर, और इतना ही नहीं कि we have to delight in God's word. भजन संहिता एक का दो में लिखा हुआ है कि परंतु वो तो यहोवा की व्यवस्था से आनंदित होता है। देखिए, परमेश्वर की व्यवस्था से आनंदित होना। इस वचन को मैं जो मैंने पढ़ा, इस बात को जब हम जिक्र करते हैं, इसको हम मनन करते हैं, हमें इस बात को गौर देना जरूरी है। परमेश्वर की वचन से कितने लोग आनंदित होते हैं। कभी कभी हम लोग बाइबल पढ़ने के लिए बताए जाते हैं, इसलिए कभी कभी पढ़ते हैं ना। कभी कभी बचपन में ऐसे संडे स्कूल के टाइम में पापा मम्मी लोग बताता था ये बाइबल पढ़ो, तो पढ़ते हैं, मगर उसमें कोई रुचि नहीं मिलता है, उसमें कोई हमें आनंद, खास कुछ आनंद नहीं है। हम औरों के लिए पढ़ रहे हैं या औरों को दिखाने के लिए पढ़ रहे हैं, पर वो नहीं है। यहां पर कहते हैं जो मसीह में गहरी जड़ पकड़ते हुए एक आत्मिक संबंध में लेकर अपना जिंदगी बिताना चाहते हैं, उनको क्या करना पड़ेगा? परमेश्वर की व्यवस्था पर आनंदित होना जरूरी है। वाह, बहुत बड़ी मजाक की बात है, बहुत बड़ी आनंद की बात है। हम लोग जो वचन को मनन करते हैं, उस वचन में हम आनंदित होना। मैं आप लोगों को पूछना चाहता हूं, कितने लोग हैं जो वचन को पढ़ने के समय उसका जो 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 पावर को अनुभव करते हुए उसका आनंद को हम अपने जीवन में उठा लेते हैं? उसके लिए समय देना पड़ेगा। परमेश्वर की वचन में आनंद उठाने के लिए, परमेश्वर के वचन का आनंद अनुभव करने के लिए हम उसके लिए समय देना पड़ेगा। परमेश्वर के साथ, वचन के साथ समय देना पड़ेगा। आजकल जो लॉकडाउन के समय में मैं इस बात को अनुभव किया, जब वचन पढ़ने के लिए सुबह छह बजे पांच बजे उठ जाते हैं, उसके बाद थोड़ी देर अकेले बैठकर प्रार्थना करते हैं, उसके बाद बाइबल को खोलकर जब वचन को अध्ययन करते हैं, प्रार्थना पूर्वक जब बाइबल को पढ़ते हैं, उसके साथ समय बिताते हैं, बाकी सारी बातों को भूल जाते हैं। उस वचन को जब पढ़ते हैं, ये वचन मुझसे बातचीत करना शुरू होते हैं। उस वचन पावरफुल बनकर, क्रियाशील बनकर, उस वचन सामर्थ्य के साथ मेरे जीवन को ताजगी देते हैं, सामर्थ्य देते हैं।
ये लॉकडाउन के समय में इस बात को मैंने कई बार अनुभव किया, मगर कभी कभी है तारा तारी में पढ़ना है, नहीं पढ़ने से कुछ अजीब सा लगता है, सोचे कभी कभी पढ़ लेते हैं, उसमें कोई मजा नहीं आता। परंतु समय देकर, ध्यान देकर उस वचन को जब पढ़ते हैं, उसमें हम जब डिलाइटेड हो जाते हैं, उसका आनंद उठाना शुरू हो जाता है, तो हमको पता चलता है इस वचन के साथ हम घंटे घंटे बैठते हैं, जितना भी hours together we spend with the word of God, we will not be tired. हमें कोई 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 थकावट नहीं आएगी, हमें कोई इसमें कोई भी मतलब माने बोरिंग नहीं लगते हैं। मैं कभी कभी बाइबल पढ़ते हैं, दो घंटा तीन घंटा बाइबल पढ़ने से बाद भी मुझे लगता है कि दस पंद्रह मिनट बाइबल पढ़ा है, क्योंकि उस वचन को जब हम लोग मनन करते हैं, उस वचन हमारे जीवन में पूरी तरह सामर्थ्य के साथ कार्य करना शुरू होता है, तो उसका जो सामर्थ्य हमारे जीवन में हम अनुभव कर लेते हैं, हमें पता चलता है कि बाप रे, ये परमेश्वर की शक्ति, वचन की सामर्थ्य क्या है। Praise the Lord. मेरे प्रियो, इसलिए परमेश्वर हमसे चाहते हैं कि हम परमेश्वर का वचन पर आनंद होने वाला हो, जैसे भजन संहिता एक का दो में हमने पढ़ा। अभी सातवां बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि आ, वही भजन संहिता एक का दो में इस बात को लिखा हुआ है कि उसकी व्यवस्था पर रात दिन मनन करते रहना। क्या है? Meditate on the God's word day and night, day and night. क्यों? क्योंकि परमेश्वर की वचन डे एंड नाइट मनन करने के लिए, दिन और रात में मनन करने के लिए परमेश्वर हमें कहते हैं। आजकल मीडिया या मोबाइल फोन कई ऐसे जो चीज है जो हमें बहुत व्यस्त कर कर देते हैं। समय नहीं है हमारे पास मेडिटेट करने के लिए, मनन करने के लिए। दिन और रात में हमारे पास समय नहीं है। दूसरी कामों के लिए काफी समय है, परंतु परमेश्वर के वचन को पढ़ने के लिए समय नहीं निकाल पा रहे। कारण क्या मालूम है? कारण यही है कि ये संसार की शक्ति हमें पीछे खींच लेते हैं। शैतान को मालूम है यदि हम वचन को अध्ययन करेंगे, वचन को मनन करेंगे, परमेश्वर की वचन हमारे जीवन में सामर्थ्य के साथ कार्य होगा या क्रियाशील होगा, तो हमारे जीवन में बड़ा परिवर्तन, बड़ा रेवोल्यूशन हो जाएगा। तो परमेश्वर के राज्य के लिए हम एक आशीष का कारण होकर हम लोग माने कार्य करना शुरू हो जाएगा। शैतान इस बात को मालूम है, इसलिए शैतान हमें दूसरे कई क्षेत्रों में व्यस्त करा देते हैं। हो सकते हैं दूसरा कोई भी चीजों पर हो सकते हैं जो हमें परमेश्वर की वचन के लिए समय नहीं दे पाते हैं, दूसरी चीजों में हमें ज्यादा ध्यान देना पड़ता है। इसलिए आज इस रात के समय हम अपने आप को जांच कर देखना है इस बात पर कि हमें हम कहां पर हैं। अभी मैं जल्दी मेन पॉइंट पर मैं आपको लेकर आना चाहता हूं कि सातवां बात यही है कि परमेश्वर की उस प्रेम में या प्रभु यीशु मसीह में हम जब गहरा जड़ पकड़ते हुए जाने के लिए परमेश्वर की वचन हमें कहने का उद्देश्य क्या है, वो उद्देश्य भी बताकर मैं समाप्त करूंगा। जर्मिया नबी के पुस्तक सत्रहवां अध्याय उसका आठवां वचन में लिखा है, Jeremiah chapter book of Jeremiah chapter seventeen verse eight, book of Jeremiah chapter seventeen verse eight, क्योंकि वो उस वृक्ष के समान होगा जो नदी के किनारे लगाया गया हो और जिसकी जड़ें जल तक फैली हो, जब गर्मी पड़ेगी तो उसे कुछ भय न होगा, परंतु उसके पत्ते हरे भरे रहेंगे और सूखे के वर्ष में भी उसे कुछ चिंता न होगी और वो निरंतर फलता रहेगा। ये वचन मुझे बहुत टच किया है, क्योंकि यहां पर लिखा है वो वृक्ष के समान होगा जो नदी के किनारे लगाया गया हो, जो जिसकी जड़ जल तक फैली है। जो जड़ है पृथ्वी के नीचे में, मट्टी के नीचे जो गया है, वो किसकी तलाश में जाते हैं? जल को ढूंढते हुए जाते हैं, वो जल के पास। इसलिए वचन में लिखा है जो नदी के किनारे लगाए हुआ जो पेड़ है वो पेड़ हमेशा फलवंत रहते हैं, है ना। सो परमेश्वर की वचन हमें यह बताते हैं कि हम प्रभु में जब डीप रूटेड होगा, मतलब प्रभु में हम विश्वास में और प्रभु की प्रेम में हम जब गहरी जड़ पकड़ते हुए आगे बढ़ेंगे, तब क्या होगा मालूम है? हमारा जीवन से फल या फ्रूट्स निकलना शुरू करेगा। ये परमेश्वर हमसे चाहते हैं। एक मसीह व्यक्ति का, एक क्रिश्चियन का लाइफ से परमेश्वर ये चाहते हैं, एक Christian should be fruitful Christian. कोई भी एक पेड़ हम लगाते हैं, हमारा उसके पीछे एक उद्देश्य है, क्या है? वो फल दे। परमेश्वर भी हमको इस दुनिया में रखा हुआ है एक उद्देश्य के लिए, क्या है? परमेश्वर के राज्य के लिए हम फलवंत होने वाला हो, फल देने वाला हो। अभी सवाल यही है, एक सिंपल क्वेश्चन मैं आप लोगों को पूछना चाहता हूं, जो वृक्ष हमें फल नहीं देते हैं हम उसको क्या करते हैं? जो वृक्ष हमें फल नहीं देते हैं हम थोड़ा इंतजार कर देते हैं, या हम लोग थोड़ा और खाद डाल देते हैं और थोड़ा हम पानी डाल देते हैं, और हम लोग इंतजार करते हैं ये मुझे फल देगा या नहीं देगा। हम जानते हैं हमारा जमीन में जो पेड़ है, हम लोग फल पाने के लिए लगाया पर तो फल नहीं मिला। हम इंतजार करते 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 एक दो तीन साल इंतजार करेंगे, हमको पता चल गया कि ये फल देने वाला नहीं है, मेरा सारा मेहनत पानी में जा रहा है, कोई फायदा नहीं हो रहा है, बेकार जा रहा है, तो हम क्या करेंगे? पेड़ को काट डालेगा। मेरे प्रिय जी, जो इस बात को ध्यान दीजिएगा, क्योंकि वचन में लिखा है कि परमेश्वर हमें सृष्टि किया, परमेश्वर हमें इस दुनिया में जिंदगी इसलिए दिया ताकि हम प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करके विश्वास में मजबूत होकर वचन को अध्ययन करके वचन को मनन करके प्रभु यीशु मसीह के लिए हम फलवंत व्यक्ति हो, हम फलदायक व्यक्ति हो, हम फल देने वाले व्यक्ति हो। Praise the Lord. क्या है फल? गलातियों की पत्री पांचवा अध्याय उसका बाईस में लिखा है, आत्मा का फल के बारे में वहां पर लिखा हुआ है ना, नौवे फल, आत्मा का फल। इस आत्मा का फल को हमारे जीवन से हम उत्पादन करना है, हमारे जीवन में हम पैदा करना है। परमेश्वर हमसे चाहते हैं मेरे प्रियो। सो मेरे इस संदेश को मैं समाप्त करने के पहले कुछ प्रायोगिक बातों को हमारे जीवन में लागू करने के लिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह जो जिंदा परमेश्वर, जो जीवित खुदा है, जो आपका और मेरा उद्धार के लिए इस दुनिया में आया, आज वो उद्धार करता है, पर वो दिन आने वाला है कि प्रभु यीशु मसीह की आगमन बहुत निकट है। प्रभु यीशु मसीह दोबारा आएगा। हम जो मसीह में जीने वाला है, हम जो मसीह में अपना जिंदगी बिताने वाला है, हमको ले जाएंगे। पर तो याद रखना, किसको ले जाएंगे मालूम है? हमको। हमको मतलब जो मसीह में जड़ गहराई से पकड़े, फल देने वाला हो, फ्रूट्सफुल हो, है ना। हम फ्रूट्स जांच कर देखना है। आइए हम अपने आप को प्रभु के हाथों में समर्पण करेंगे। हम कहेंगे, प्रभु पिछले दिनों में मेरे जीवन में जो फल मैं उत्पादन करना चाहिए था, वो फल जो मेरे जीवन से होना चाहिए वो फल नहीं हुआ। प्रभु मुझे क्षमा कर, मुझे और एक बार मौका दे, मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूं, स्वर्ग राज्य की विस्तार के लिए मैं कुछ करना चाहता हूं। मेरे प्रियो, प्रभु आपसे चाहते हैं कि आप इस रात के समय अपने जीवन को समर्पण करते हुए प्रार्थना के लिए अपने सुर को झुकाए और प्रभु के साथ एक वाचा बांधे, कहे प्रभु यीशु आपने मुझे बुलाया, आपने मुझे जिंदगी दिया, मैं आपके लिए जीऊंगा, मैं आपके लिए मरूंगा, मैं पीछे मुड़कर भागने वाला नहीं है, मैं आपके लिए फल देने वाले एक वृक्ष के समान मैं आपके लिए फलवंत एक विश्वासी बनूंगा। प्रभु आपसे ये चाहते हैं, फल देने वाला विश्वासी लोगों को प्रभु यीशु मसीह अपने संग ले जाने के लिए आने वाला है। मेरे प्रियो, हम जानते हैं वो पवित्र आत्मा की सामर्थ्य जब हमारी अंदर में आएगा, वो पवित्र आत्मा की सामर्थ्य है जो हमें फल देने के लिए सहायता करेंगे। क्या है वो पवित्र आत्मा का फल? वो प्रेम है, वो आनंद है, शांति है, धीरज है, दयालुता है और भलाई है, विश्वस्तता है, नम्रता और संयम है। ये सारी जो बात है हम लोग जो वचन में देखते हैं, ये पवित्र आत्मा का फल हमारे जीवन से निकलना शुरू हो जाए। हम इस रात के वक्त प्रार्थना करें प्रभु से, प्रभु मेरे जीवन में आप कार्य करो, मेरे जीवन में आपकी व्यवहार होने दे, ताकि आपकी इच्छा के अनुसार मैं एक फलदायक व्यक्ति बनने पाऊं। Praise the Lord. प्रभु आपको प्रेम करते हैं, प्रभु आपको अधिक प्रेम करते हैं। आप किस हालत में हैं? हो सकते हैं बहुत बड़ी निराशा की गड्ढे में है, बहुत बड़ी हताश में है। हो सकते हैं मुझे सुनने वाला कोई भाई बहन अपने जीवन को खत्म करने के लिए सोचे हो, अपने जीवन को अंत करने के लिए सोचे हो, आत्महत्या करने के लिए सोचे हो। याद रखना, प्रभु यीशु मसीह जो जगत का उद्धार करता है, प्रभु यीशु मसीह वो आपका उद्धार करता है, वो आपको प्रेम किया, इसलिए आपके लिए अपना जीवन क्रूस पर बलि किया, आपके लिए मृत्यु को स्वीकार किया ताकि आपको मृत्यु से बचाए। इसलिए आज आपको जीने के लिए आशा प्रभु यीशु मसीह है। जीने के लिए आपको आशा प्रभु यीशु मसीह में है। जीने के लिए प्रभु यीशु मसीह आपको एक नई आशा दे रहा है। Praise the Lord. शायद आप सोच रहे होंगे मुझे अभी जीना नहीं है, मुझे आगे जी का कोई फायदा नहीं है, मुझे कोई प्रेम करने वाला नहीं है, मुझे कोई चाहने वाला नहीं है, मुझे धोखा दे दिया है, मुझे अभी जीना नहीं। शायद आप अपने जीवन में निराशा की घड़ी में पहुंचा है। प्रभु यीशु मसीह आपसे कहना चाहते हैं, बेटा और बेटी, निराशा नहीं होना है। निराशा की गड्ढा में भी आपके लिए दाई हाथ बढ़ाकर आपको आशा की किरण की उस जीवन में लेकर आने वाला प्रभु यीशु मसीह आज भी जिंदा जीवित है। वो प्रभु यीशु मसीह आपके लिए एक नया जीवन देना चाहते हैं। इसलिए प्रभु यीशु मसीह के पास आप आइए और कहिए, यीशु मैं आपको भूलकर बहुत आगे चले गया था, मैं आपको भूलकर बहुत गलती किया था, परंतु आप मुझ पर क्षमा कर, मुझ पर क्षमा कर, मुझे अपना बेटा बना है, मुझे अपना औलाद बनाए, मुझे अपना संतान बनाए। मेरे प्रियो, प्रभु के वचन में लिखा है, रोमियो की पत्री आठ का चौदह में लिखा है, रोमियो की पत्री आठ का चौदह में इस प्रकार लिखा है कि one who walk in the spirit are the child of God. Those who walk in the spirit, जो पवित्र आत्मा में चलते हैं वही परमेश्वर का संतान है। आप परमेश्वर का संतान बनना चाहते हैं, प्रभु यीशु के लिए अपना जीवन दीजिए, ताकि पवित्र आत्मा आपका जीवन में कार्य करके, पवित्र आत्मा आपके जीवन में एक नई एक नई जोश, एक नई आशा देकर आपको आगे चलने के लिए सहायता करेंगे, ताकि आप प्रभु का बेटा बनेंगे। क्योंकि वचन में बहुत ही साफ साफ लिखा है, जो कोई प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण किया उसको परमेश्वर अपना संतान बनने के लिए अधिकार दिया, और जो कोई उस पवित्र आत्मा में चलते हैं उसको परमेश्वर का संतान कहलाने का अधिकार दिया अधिकार दिया। आइए हम परमेश्वर का संतान बने, उससे बड़ी भाग्य हमारे जीवन में नहीं है मेरे प्रिय जीवन। परमेश्वर का संतान कहलाना, परमेश्वर की राज्य का वारिस बनना, परमेश्वर की उस आगमन के लिए अपने आप को तैयार करते हुए, परमेश्वर की हमें उस अनंत जीवन में प्रवेश करने के लिए उस आशा में जीना, यह हमारे जिंदगी का सबसे बड़ी सौभाग्यता की बात है। आइए हम उसके लिए अपने जीवन को समर्पण करते हुए प्रभु से कहेंगे, प्रभु आप मुझे सहायता कर, उस उद्धार की आनंद जो मेरी अंदर से खो गया उसको मेरी जीवन में वापस दे दे। जैसे दाऊद ने प्रार्थना किया वैसे हम भी प्रार्थना करें, उस उद्धार का आनंद प्रभु मुझे वापस दे। Praise the Lord, hallelujah. जो वचन सुना उस वचन के अनुसार आइए हम एक निर्णय ले। प्रभु यीशु मसीह जो प्यार का सागर है, उस यीशु मसीह आपको बुला रहा है ताकि आप यीशु मसीह के लिए अपना दिल देकर, यीशु मसीह में अपना विश्वास का जड़ गहराई से उतारते हुए, यीशु का जो वचन को अध्ययन करते हुए, मनन करते हुए, और यीशु मसीह के लिए फलवंत जीवन या फलदायक जीवन बिताने वाला व्यक्ति बनने के लिए परमेश्वर आपको बुला रहे हैं ताकि हम अनंत जीवन में प्रवेश करने पाए। आइए हम प्रार्थना करेंगे। खुदा हम आपको धन्यवाद देते हैं, आपकी उपस्थिति में जितने लोग प्रभु जी आए हुए हैं, इस ऑन लाइव के द्वारा प्रभु जितने लोग आपको देख रहा है, आपके वचन को सुन रहा है, उन सभी के ऊपर में पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से हम आशीष मांगते हैं। We bless them in the name of Father, Son and of the Holy Spirit. Lord, we thank you, Jesus. कोई भी व्यक्ति मुझे सुनने वाला यदि निराशा में है, प्रभु यीशु मसीह से पिछड़ गया, यीशु मसीह को नहीं जानते हैं, यीशु मसीह को उस आनंद से यदि पिछड़ गया है, गिर गया, प्रभु आज वो दिन होने पाए उन लोग उस मसीह की आनंद में वापस आने वाला दिन, प्रभु यीशु मसीह के उद्धार के आनंद को अनुभव करने वाला वो रात आज होने पाए खुदावंद। हालेलुया। कोई भी व्यक्ति नाश होने के लिए प्रभु आप नहीं चाहते हैं। मेरे प्रियो, कोरोना महामारी है, पर उससे भी बड़ा महामारी है पाप।
पाप से मरने वाला अनंत काल की मृत्यु में जा रहा है। हो सकता है आप कोरोना से तो मर जाएंगे, पर यीशु मसीह को लेकर जाए तो आपको अनंत जीवन में प्रवेश करें। इसलिए आपको कोरोना से नहीं डरना है, कोरोना से तो सतर्क रहना है, परंतु आपको डरना है पाप से। पाप से आपको घृणा करना है, क्योंकि पाप सबसे बड़ा बीमारी बीमारी है जिससे मनुष्य जाति को अनंत काल की मृत्यु में लेकर जाता है। पर प्रभु यीशु मसीह आया है हमें अनंत जीवन देने के लिए। हाँ मेरे प्रिय जीजो, प्रभु यीशु मसीह आपके लिए आया, आपको बचाने के लिए आया, आपको अनंत जीवन देने के लिए आया, आपको एक नया जीवन देने के लिए आया। वो यीशु मसीह आपको बुला रहा है। Thank you Jesus. मुझे सुनने वाला हर एक प्रिय भाई और बहनों को प्रभु यीशु मसीह आशीष दे। यीशु मसीह में जड़ पकड़ते हुए, विश्वास में जड़ पकड़ते हुए, प्रभु यीशु मसीह की प्यार में जड़ पकड़ते हुए आगे जाने के लिए प्रभु आप सभी को बहुत ऐसे आशीष दे। धन्यवाद हो प्रभु, आप सभी को इस वचन के द्वारा आशीष दे। और इस वचन से मैं विराम करता हूं। प्रभु आप सभी को आशीष दे और हमारा इस मीडिया के द्वारा और हम मीडिया के द्वारा हमारे प्रिय लोगों को इसमें प्रभु के वचन को बांटने के लिए जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूं। प्रभु आप सभी को बहुत ऐसे आशीष दे। अभी हम एक गाना मिलकर गाएंगे और प्रभु की महिमा करेंगे। यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाहत से तुमको बाहों में लेने, यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाहत से तुमको बाहों में लेने, यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाहत से तुमको बाहों में लेने, यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाहत से तुमको बाहों में लेने, यीशु बुलाता तुम्हें। दुख की गहराइयों में शांति देता मैं दुख गहराइयों में, वो शांति देगा तुम्हें।
वो शांति देगा तुम्हें दुख की गहराइयों वो शांति देगा तुम्हें, हाथ पकड़ कर वो चलाता आनंद जीवन देगा तुम्हें।
जीवन देता तुम्हें, तुम्हें यीशु यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाह से तुमको बाहों में लेने, यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाह से तुमको बाहों में लेने, यीशु बुलाता तुम्हें।
हाँ धन्यवाद प्रभु जी, हालेलुया। परमेश्वर पिता, इस सुंदर समय के लिए हम आपको धन्यवाद करते पिता, खास कर पिता परमेश्वर जो समय हमको मिला प्रभु आपके साथ और आपके बच्चों के साथ बिताने के लिए, उसके लिए हम आपको धन्यवाद करते प्रभु। परमेश्वर पिता, जो वचन बांटा गया है प्रभु, वो आपके द्वारा प्रेरित है पिता परमेश्वर। खुदावंद हम प्रार्थना करते खुदावंद, ये वचन जब भी सुना जाए और जितने लोग भी इसको सुने प्रभु, वे सब आपकी आवाज़ को सुनने पाए, आपका दर्शन पाने पाए। जो आनंद परमेश्वर आप उनके जीवन में देना चाहते हैं, उस आनंद को वो अपने जीवन में महसूस करने पाए, उस आनंद को वे अपने जीवन में पाने पाए प्रभु जी।
Thank you, Jesus.
पिता परमेश्वर, आपके हाथों में हर एक व्यक्ति जीवन को देते हैं, क्योंकि आप हर एक को प्रेम करते हैं परमेश्वर पिता। आपका प्रेम अपरंपार है प्रभु जी, और धन्यवाद करते हैं प्रभु जी इस प्लेटफॉर्म के लिए पिता परमेश्वर। आप और अधिक इस प्लेटफॉर्म को यूज कीजिए पिता, ताकि इसके द्वारा प्रभु आपका वचन, आपका नाम परमेश्वर ऊंचा उठे प्रभु जी, और परमेश्वर हर जगह में प्रभु आपका नाम गूंजे पिता परमेश्वर, ऐसा आप कार्य कीजिए प्रभु। धन्यवाद करते, सारी आदर महिमा जलाल हम आपको देते हैं। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमीन।
आमीन। आप सभी को जय मसीह। God bless you. प्रभु आपको बहुत ऐसी आशीष दे। फिर से मिलने तक जय मसीह की। Thank you. God bless you. Bye.